नमस्कार, स्वागत है आपका nation news में। मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे पश्चिम बंगाल और असम विधानसभा चुनाव के लिए पहले चरण की वोटिंग जारी है। शनिवार को बंगाल की 30 विधानसभा सीटों और असम की 47 विधानसभा सीटों पर सुबह सात बजे से शाम साढ़े छह बजे तक मतदान जारी रहेगा, जबकि असम में शाम छह बजे तक वोटिंग होगी। वोटिंग के लिए सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। चुनाव आयोग ने केंद्रीय बलों की तकरीबन छह सौ चौरासी कंपनियों को तैनात किया है। दस हजार दो सौ अट्ठासी पोलिंग स्टेशन के अलावे सुरक्षा बलों की तैनाती अन्य संवेदनशील जगहों पर भी की गई है। तेईस मार्च को बिहार विधानसभा में विपक्षी विधायकों और पुलिस के बीच हुई हाथापाई पर विधानसभा उपाध्यक्ष महेश्वर हजारी ने चिंता जाहिर की। उन्होंने कहा कि देश की आजादी के बाद से सदन में ऐसी शर्मनाक घटना पहली बार देखने को मिली। यह सदन की गरिमा पर चोट है। उनके मुताबिक वे जल्द ही सदन के सभी माननीय सदस्यों के लिए एक सेमिनार का आयोजन करेंगे, जिससे कि सभी नए विधायकों को सदन की कार्यशैली और उसकी गरिमा से रूबरू कराया जाएगा।
के बाद आज तक चूँकि हम लोग तो तीसरा पीढ़ी राजनीति के हैं, हम लोग बच्चा से ही विधानसभा में जाया करते थे, देखने का काम करते थे। तो इस तरह की घटना आज तक इतिहास में कभी नहीं हुआ था। आसन को बंधक बना लेना, कुर्सी तोड़ना, टेबल तोड़ना और अश्लील शब्दों का इस्तेमाल करना, गाली गलौज करना, तो।
शहरों की तर्ज पर गांवों में भी सुरक्षा को पुख्ता बनाने की तैयारी राज्य सरकार ने शुरू कर दी है। सरकार ने फैसला लिया है कि शहरों की तरह ग्रामीण इलाकों में सुरक्षा व्यवस्था बेहतर करने के लिए सभी गांव और पंचायत में सीसीटीवी लगाई जाएगी। इसके साथ ही राज्य की तिरासी सौ पंचायतों के सौंदर्यकरण का काम जल्द भी शुरू होगा। और बिहार में कोरोना संक्रमण के मामले में एक बार फिर अब बेकाबू होने की बात सामने आ रही है। वैसे प्रशासन के निर्देश पर जांच की रफ्तार बढ़ा दी गई है। लगातार दूसरे दिन भी बिहार में दो सौ से ज्यादा कोरोना के नए मरीज मिले, जो प्रदेश में महामारी के बढ़ते प्रभाव और की तरफ इशारा कर रही है। गुरुवार को दो सौ अट्ठावन कोरोना संक्रमित पाए गए। वहीं शुक्रवार को भी बत्तीस जिलों में दो सौ ग्यारह नए मरीज मिले, जिनमें सबसे अधिक अड़सठ संक्रमित राजधानी PATNA में मिले हैं। इनमें दो डॉक्टर भी शामिल हैं।
देश में कोरोना की वापसी को देखते हुए सतर्कता जारी है। राज्य में लगातार कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ी है, लेकिन हालात अभी भी नियंत्रण में है। इसको देखते हुए केंद्र सरकार ने नई गाइडलाइन जारी कर दी है। नई गाइडलाइन के मुताबिक कंटेनमेंट जोन के अंदर house to house surveillance, RTPCR test के आंकड़े बढ़ाने के साथ साथ नए केस सामने आने के बाद संबंधित व्यक्ति को तुरंत आइसोलेट करने या क्वारंटाइन करने को कहा गया है। जिन इलाकों में कोरोना के अधिक मामले आएंगे वहां असरदार तरीके से कंटेनमेंट जोन बनाना होगा। केंद्र की यह नई गाइडलाइन एक अप्रैल से लागू होगी।